नमस्कार, HIND TV में आपका स्वागत है। यूक्रेन और रूस के बीच युद्ध का 12 दिन हो चुका है। पिछले 12 दिनों से रूस और यूक्रेन के बीच चल रहे इस विवाद में पश्चिम देश के साथ-साथ एशिया के देशों ने भी किसी न किसी पक्ष में अपना विचार रखा, अपना समर्थन दिया। कुछ देशों ने यूक्रेन को मानवीयता के आधार पर सहायता दी तो कुछ ने राजनीतिक समर्थन भी दिया। यूएन में भी पश्चिम यूरोप के देशों के साथ-साथ अमेरिका ने भी रूस के खिलाफ मतदान किया और सिक्योरिटी काउंसिल में भी अमेरिका, ब्रिटेन रूस के खिलाफ रहा। लेकिन भारत की पॉलिसी बिल्कुल अलग तरीके की थी। भारत यूक्रेन को सहायता भी देता रहा और रूस के खिलाफ गया भी नहीं। यानी भारत ने इस पूरे विवाद को अलग नजरिए से देखा। रूस ने यूक्रेन पर हमला किया, उसका क्या कारण है, उस नजरिए से भी भारत ने रूस और यूक्रेन के बीच के विवाद को देखा और लगभग ये तय किया गया कि यूक्रेन और रूस के बीच का विवाद एक क्षेत्रीय मुद्दा है और उस क्षेत्रीय मुद्दे में भारत को प्रत्यक्ष तौर पर इंटरफेयर नहीं करना चाहिए। यूएन में भारत ने वोटिंग से अलग रहने का विचार किया और उसके साथ-साथ सिक्योरिटी काउंसिल का टेम्प्रोरी मेंबर होने के बाद भारत उसके रूस के खिलाफ वोटिंग नहीं किया। इस पूरे प्रक्रिया में भारत ने जिस तरह की नीति अपनाई उससे अमेरिका भी इनकार नहीं कर सका कि भारत अब वैश्विक ताकत बन गई है और भारत की जो पॉलिसी है वो किसी के दबाव में नहीं है। जब सिक्योरिटी काउंसिल में वोटिंग से भारत अलग हुआ था तो भी अमेरिका ने कड़ी प्रतिक्रिया नहीं जताई। अमेरिका और ब्रिटेन एक तरफ तो यूक्रेन का साथ दे रहे हैं तो दूसरी तरफ भारत के वोटिंग से अलग होने को अमेरिका ने स्पष्ट तौर पर कहा था कि जिस तरह अमेरिका और रूस के बीच का संबंध है उसी तरह का संबंध भारत और रूस के बीच नहीं है। भारत और रूस एक दोनों के स्ट्रेटजिक पार्टनर हैं, दोनों के बीच सैन्य साझेदारी भी रही है और सैनिक सामान साजो सामान खरीदता रहा है भारत रूस से, तो इसलिए भारत की पॉलिसी अगर अलग है तो उसमें कोई हैरानी की बात नहीं है। और इस स्थितियों के बीच यूक्रेन भी ये समझ चुका है कि भारत एक ताकतवर देश है और वैश्विक स्तर पर भारत की अहमियत धीरे धीरे बढ़ रही है। यही कारण है कि अमेरिका, चीन, पश्चिमी यूरोप के देश नहीं बल्कि यूक्रेन ने इस विवाद को खत्म करने के लिए भारत के ऊपर भरोसा जताया है। यूक्रेन के राष्ट्रपति जेलेंस्की ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से बातचीत की और इस मुद्दे पर राजनीतिक समर्थन भी मांगा, लेकिन भारत ने मानवीय समर्थन देने की बात तो की, लेकिन राजनीतिक समर्थन से अपनी दूरी बनाए रखी। और भारत के इसी रुख के कारण यूक्रेन को लगने लगा कि अमेरिका हो या पश्चिमी यूरोप के देश हों या ब्रिटेन, फ्रांस, जर्मनी हो या फिर एशियाई ताकत चीन हो, ये सारे देश पुतिन को नहीं समझा सकते। और राष्ट्रपति पुतिन अगर किन्हीं की बात सुनेंगे तो वो है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, क्योंकि PM Modi ने लगातार शांति की अपील तो की, लेकिन रूस के खिलाफ कुछ भी नहीं कहा। भारत ने रूस से भी वैसे ही सम्मानजनक तरीके से समझौते किए जैसे यूक्रेन से। यूक्रेन से भारतीयों को वापस लाने के मुद्दे पर भी भारत ने अपनी स्थिति स्पष्ट की और यूक्रेन सरकार ने भी भारतीयों की मदद की। तो दूसरी तरफ रूस के सेना भी भारत का झंडा देख के अपना रास्ता बदलता रहा। यहां तक कि भारतीय छात्रों को वापस भेजने में रूस की सेना की भी भूमिका रही, उसे सुरक्षित रास्ता दिया गया। और इसके बाद तुर्की और पाकिस्तान जैसे देश ने भारतीय झंडे का इस्तेमाल वहां से सुरक्षित वापस अपने नागरिकों को लाने के लिए किया। और अब स्थिति ये हो गई है कि भारत को एक बड़ा ऑफर मिला है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी यूक्रेन के राष्ट्रपति से बातचीत करने के बाद अब रूस के राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन से बात करेंगे। यानी PM Modi को एक बड़ी जिम्मेदारी मिली है और वो जिम्मेदारी है दोनों देशों के बीच मध्यस्थता करने की। ये मध्यस्थता का ऑफर भारत को जो मिला है, ये दुनिया भर में देश के लिए सम्मान का विषय तो है ही और भारत की बढ़ती ताकत को भी दिखाता है। इतिहास साक्षी है कि जब जब भारत का इंटरनल कन्फ्लिक्ट हुआ है और उसमें भी जब कश्मीर का मुद्दा आता रहा है तो इन्हीं यूरोप के देश, अमेरिका, इन देशों ने बार-बार मध्यस्थता की बात की है। अमेरिका कई बार अपनी ढुलमुल नीति के कारण बार-बार ये बोलता रहा कि पाकिस्तान और हिंदुस्तान के बीच कश्मीर का विवाद है और इसलिए अमेरिका इसमें मध्यस्थता करने के लिए तैयार है। हालांकि भारत ने हर बार उसका यह ऑफर ठुकरा दिया, क्योंकि कश्मीर भारत का इंटरनल पार्ट है और उसे कभी भी विवादित क्षेत्र भारत नहीं मानता है। कश्मीर का वो क्षेत्र जो पाक अधिकृत कश्मीर है, वहां पर जबरदस्ती पाकिस्तान ने कब्जा कर रखा है और विवाद का क्षेत्र वही है, न कि पूरा कश्मीर। लेकिन अगर देखा जाए तो जब भी कश्मीर का मुद्दा आता है तो यूएन से लेकर बाहर के स्तर पर अंदर अलग-अलग अंतर्राष्ट्रीय प्लेटफॉर्म पर ब्रिटेन और अमेरिका हमेशा मध्यस्थता के लिए तैयार रहता है। यहां तक कि तुर्की जैसे छोटे से देश भी भारत के साथ मध्यस्थता की बात करता है। लेकिन इस बीच भारत की ताकत ऐसी बड़ी है कि अब पश्चिम के देश के विवाद को मध्यस्थता करने के लिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को नियुक्त किया जा रहा है और ये ऑफर रूस के तरफ से नहीं मिला है बल्कि यूक्रेन के तरफ से मिला है, जहां तबाही मची हुई है और जिस यूक्रेन के पक्ष में भारत नहीं गया। अगर भारत की विदेश नीति ऐसी होती कि वो यूक्रेन का पूरी तरह से समर्थन करता दिखता तो ऐसी स्थिति में ये मौका भी नहीं मिलता और वो भी पश्चिमी देशों की तरह ही हो जाता जो रूस की नज़र में बिल्कुल विरोधी गुट में शामिल है। क्योंकि यूक्रेन का विवाद जो चला वो पश्चिमी देशों के पूर्वी यूरोप में इंटरफेयर को लेकर ही चला। रूस ये समझता है कि जिस तरह से पूर्वी यूरोप की तरफ नेटो का प्रसार हो रहा है और रूस के सीमा पर के देशों में नेटो अपना नेटवर्क बढ़ा रहा है, वैसी स्थिति में पश्चिम के कोई देश या अमेरिका उसके साथ मध्यस्थता करने की स्थिति में नहीं है। वो चाहेगा तो सिर्फ यूक्रेन को चाहेगा। अगर उसके जो स्टेटमेंट आए हैं सिर्फ और सिर्फ यूक्रेन के पक्ष में आए हैं, वो इस विवाद के ऊपर चर्चा करना ही नहीं चाहता कि आखिरकार यूक्रेन में रूस की फौज गई क्यों, उसका आधार क्या है, यूक्रेन पर रसिया का स्टैंड क्या है और पिछले बार जो समझौते नाटो और रसिया के बीच हुई थी उस समझौते का आधार जो खराब हो रहा है, गड़बड़ा रहा है, गलत दिशा में जा रहा है, उस पर कोई चर्चा नहीं की जाती है। लेकिन भारत ने इस स्थिति को समझा और इसलिए रूस के राष्ट्रपति पुतिन ने भी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को धन्यवाद दिया था। अब ऐसी स्थिति में जबकि पूरा विश्व दो धड़ों में बटा हुआ है, एक यूक्रेन के समर्थन में है तो दूसरा रूस के समर्थन में है, ऐसी स्थिति में कोई भी ऐसे बड़े देश नहीं हैं जो दोनों के बीच एक सम्मानजनक तरीके से मध्यस्थता करने की स्थिति में हो। उसमें भारत का नाम सामने आया, क्योंकि जेलेंस्की को भी भारत के ऊपर भरोसा है। वो जानते हैं कि अगर अमेरिका या ब्रिटेन, फ्रांस, जर्मनी उनके साथ है और वो अगर रूस से कोई भी बातचीत करेगा तो रूस मानने को तैयार नहीं होगा, क्योंकि इन देशों ने सैनिक मदद यूक्रेन की की है। दूसरी तरफ जो कुछ देश है जो सीधे रसिया से जुड़े हुए हैं, उसकी बात यूक्रेन नहीं मानेगा। ऐसी स्थिति में भारत ही एक ऐसा देश है जो बीच का रास्ता अपनाए हुए है, मानवीय आधार पर यूक्रेन को सहयोग भी कर रहा है तो दूसरी तरफ राजनीतिक तरीके से रूस के साथ खड़ा है। और यही वो ताकत है जिसके कारण आज दोनों देशों ने लगभग ये सहमति बनाई है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जेलेंस्की के बाद राष्ट्रपति पुतिन से बात करेंगे और दोनों के बीच एक सहमति का मुद्दा अपनाएंगे ताकि एक प्लेटफॉर्म मिले जहां राष्ट्रपति पुतिन और जेलेंस्की दोनों एक दूसरे से बातचीत कर सकें और इस युद्ध का समाधान निकल सके। तो इसी तरह की खबरों के साथ फिर से हाजिर होंगे। तब तक के लिए बने रहिए हमारे साथ और देते रहिए हमें सहयोग, ताकि इसी तरह की खबर हम आपके लिए लाते रहें। धन्यवाद।
अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, इस चैनल को सब्सक्राइब करें और हाँ, बेल आइकन भी दबाएं ताकि आप तक हमारे वीडियो के नोटिफिकेशन पहुंचते रहें। हमसे जुड़े रहने के लिए अपने सुझाव हमें कमेंट बॉक्स में देते रहें। हमें आपके सुझाव का इंतजार रहेगा। हमारे साथ जुड़ने के लिए धन्यवाद।